हिमाजिल प्रदेश के सीएम जैराम ठाकुर ने शीत कालीन सत्र को लेकर नेता प्रतिपक्ष मुकेश रगनी होत्री के बयान पर तल्ख लहजे में कहा है कि कोविट को राचनिती के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए ये किसी व्यक्ति ये सरकार द्वारा पैदा किये गए हालात नहीं है इसलिए उनको सहयोग करना चाहिए लेकिन जुस तरह की बयान बाजी वो फ्रस्टेट होकर कर रहे हैं समझ में नहीं आता कि कॉंग्रिस ने किन हालात में उन्हें ये उतरदायत हो दिया है अपने विवह कुर ने क्या कहा जब मौन सुन सत्र में कोवीड पर डिसकेशन हुआ तो यही मुकेश अगनी होते ही जब नियम स्ताशेट के तैस्ट जो है वह वहां पर स्थागन प्रस्ताव लाए सवाउस में और उसका जब हमने हमने का सविकार करते हैं चर्चा करिए तो दूसरे आद का व्यक्ति को इस परकार का दाई तो दे दिया कॉंग्रेस ने मुझे मालूम ने क्या विवस्ता रही उनकी और जिस परकार के हालात में जिस परकार के विवार वो करने जा रहे हैं वो अपनी ही पार्टी में हास्य का एक बहुत बड़ा पात्र बने हुई है उनको इस बा के लिए कम से कम कम से कम इसके लिए तो कम से कम उनको सोचना चाहिए कि हम को सहयोग का रास्ता कैसे करना चाहिए ना कि राजनिती का इसमें राश्ता ढूनना चाहिए और उनको इस बात को मैं पूछना चाहता हूं पंजाब में हो रहा रहा क्या राजस्तान में हो रहा क्या ख़तिस गड़ में हो रहा किया है वहां पता करिए ना और उसके बाद मैं यह भी मैं कहना चाहता हूं कि पार्लिमेंट का शार्षन डाफर हुआ है आखिर वो कहना क्या चाते हैं कि माचल कोई देश से अलग है क्या अपने परदेश जा है उनके शाषे ने वहां पर पता करें विशुद्ध राजनतिक दृष्टी से विपक्ष जो है फ्रस्टेट हो करके ऐसे हरकते कर रहा है मुझे उन शब्दों का चैन करना उचित नहीं लग रहा है जो जिस परकार का उनके वहवार हम देख रहे हैं ऐसी परस्तिती में जो हमने निर्ने लिये हैं देखिए शेशन से स्वंदित में बड़स पश्ट कहना चाहता हूं अगर शेशन ना करने कि हमारी मनशा होती तो हम शेशन का नोटिकेशन ही नहीं करते हमने इम पिया तो रख के साय अभी मार पिया तो राख बीती आदों से नाता सहेशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है बूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए लिए यह एह रहता है